हलो अबरीबरी कैसे हो आप सब सभी को गूड मारिंग सभी को स्थटी टिप्स यूटीब चैनल में स्वागत करता हूँ मैं संदीब कुमार दोस्तों आप सभी के लिए यहाँ पे एक जबरजस्त टार्गेट बैच लेकर आया हूँ मैं जिसका नाम है हंड्रेड डेज टार्गेट बैच किन किन लोगों के लिए यह हैं आपके पता होना चाहिए SSC के किसी भी एक्जैमनेशन के लिए आप अगर तयारी कर रहे हो एंटिक पीसी का दूसरा जो टायर होने वाला है उसके लिए स्पेसल है और जो अर्डेड डेज टार्गेट बैच के उपर जहां पे आपको फ्री आप कॉस्ट पूरा कोर्स आपको क्रैस कोर्स के रूप में मिलेगा और भी फ्री आप कॉस्ट यहां पे आपको पीडियाप भी मिल जाएगा तो जल्दी से जल्दी शेफ्सक्राइब कर ले अगर आप इस चैनल पर नई है और आप इस चैनल पर पुरा ने है तो हमारे तो हैं आप जल्दी से जल्दी तो मैं आपके लिए आज नमबर सिस्टम का एक सौट और जमर्श्यस्ट तरीके का ट्रिक्स लेकर आया हूँ तो देखते हैं, चंद सेकेंड में बनने वाली questions, लंब लंबे questions जो देखते हैं, जिसे हमें डर लग जाता है, तो उस questions को हम लोग चंद सेकेंड में कैसे करते हैं, वो चीज हम लोग यहां पर देखेंगे, तो tricky mathematics, यारी tricky math के अनुसार, आज हम लोग number system के उपर में बात करने वाले हैं, तो चलिए, start करते हैं, और आपको सबसे पहला question है ये, तो देखते हैं, आप अगर इसको बना पाते हो, तो कितना time लेते हुआ, सबसे पहले तो कोई भी questions को देखके, आपको डरना नहीं है किसी भी चीज के लिए, तो पहला example आपके सामने ये रहा, इसके में है 1 plus 2, ये number system के बहुत ही, जाने पहचाने questions आप देख रहे होंगे यहाँ पे, और हम लोग previous year बहुत ही ज़्यादा important questions के साथ, हम लोग trick set करेंगा, ऐसा नहीं कि जो questions पर trick set होगा, उसी questions को हम लोग लेंगे, ऐसा नहीं, आप लोग भी निचे comment कर सकते हो, कोई भी questions, उसको according to tricks कैसे set करना है, वो मैं बताऊंगा आपको, तो देखें इस question को कैसे solve करना है, आपके general question रहेंगे आपके साथ, आपका question है, 1 plus 2 plus 3, 1 plus 2 plus 3 plus 4, dot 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 करके 48 plus 49, 50 plus 49, मतलब एक बढ़ते हुए series और एक गढ़ते हुए series को यहाँ पे जोड़ा जाना है, तो यह कैसे होगा, इसका short solution बता हूँ, देखो मैं बताता हूँ आपको, इसका answer कैसे होगा, तो जो भी ज्यादा highest number है, उसको आप square कर देंगे, तो number निकल जाएगा answer, इसको मैं दूबारा कोई और question के साथ भी आपको tricks बताऊंगा, यह कैसे यह काम करता है, और यह सही है क इसका भी check आपको करना जरूरी है, तो चली एक बार देखते हैं, just take a second, इसको raise करते हैं सभी को, तो इसका hot tricks क्या है, इसमें हम लोग जानते है, जब प्राकृत संक्या, जो भी प्राकृत संक्या, और natural number, ओके प्राकृत संक्या हम बतलब natural number, ठीके, आप अगर English medium से हो, तो जो भी आपके लिए हमने ब्यवस्था किया हुआ है, यहां पे, ठीक है, संक्या, बढ़ते या घटते करम में हो, तो उसका योगफाल, यानि कि addition निकालना हो, यानि कि बढ़ते वे करम, और घटते वज दोनों का addition निकालना हो, तो आप क्या करो, कि जो भी highest number आपका इसली निकल जाएगा, ट्राइ करते हो, तो एक पर ट्राइ करो, चलो जल्दी से आप बिना पैन उठाए ये बताओ, कि 1 प्लस 2 प्लस 3, प्लस 2 प्लस 1 कितने होते हैं, आप काउंट करो इसको, देखो 1 प्लस 3, 36, 6 और 2, 8, 9, 3 का अगर इस्वेर करेंगे हम लोग, जो भी highest नमबर है, तो कितना आएगा, 9 आएगा, ये मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ, और अगर आप इसको ऐसे serially wise भी जोड़ो, तो देखो कितना आता है, 9 आता है, तो ये आपका बहुत ही किमती और बहुत ही शांदार ट्रिक से आप इसको solve कर सकते हो, यानि कि second में, second का य ये चीज़ अब आप इसके उपर भी master बन जाओगे तीरे तीरे, चलिए next question पर चलते हैं, ये question पर command आए गई आपको, command हरे question पर तुरंद ले आना है, ठीक है, आपको भी 2-3 आप वीडियो को pause कीजिए, और 2-3 questions खुद ही ले लिजे, जैसे मैं एक देता हूँ, इसका answer अगर आपके लिए time 2 seconds से भी ज्यादा लग गया, that means आपको फिर से देखने की ज़रुत है, ठीक है, यनि कि आपने क्या किया होगा, यहां पर 5 का square डिरेक्ट कर दिया होगा, सही है, इसको check करने के लिए आप यूज कर सकते हो, अपने calculator, है ना, 15-20,000 रुपए के calculator लगाओ उसमें भी आपको वही solution मिलेगा, जो कि आपने यहां पर 5 का square कर दिया है, तो चलिए यह जबर्चस trick के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं, और next question देखते हैं कि और क्या क्या questions है आपके लिए, यह तो पहला part है, और भी parts आएंगे आपके लिए, लगातार 5 यह जो वीडियो यहां पर disturb कर रहा है, इसको थोड़ा सा बीच में कर देते हैं, चलिए, लगातार 5 सम संख्याओं का योग 330 हो, तो सबसे बड़ी सम संख्याएं ज्याद कीजिए, सम मिन्स इवेन, इवेन नमबर बोल रहा है, बोला जा रहा है, ठीक है, यानि कि continuous अगर हम लोग लगातार जतने भी 5 सम संख्या, इवेन नमबर को अगर हम लोग जोड़ेंगे, तो कितना होगा, तो इसका ट्रिक्स देखे कैसे होगा, 5 सम संख्या बोला जा रहा है, और लगातार कितना योग है, 330, तो 330 से इसको हम लोग डिवाइट कर देंगे, तो इसका क्या निकल जागा, सबस इसको क्या क क्या हम लोग, इसे प्लस कर दिया तो यह निकल गया एक्चुली इसमें हम लोगों ने क्या किया देखिए इसका होट ट्रिक्स यहां पर नीचे मेंशन किया हुआ इसका पीडिया आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया वर हैगा आप वहां से जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं ओई free of cost ठीक है तो सम सभी सम या विसम संख्या के लिए यह ट्रिक आप लगा दीचे यहां पर as divided by n plus n minus 1 यह चीज आप ट्रिक लगा दीचे आपका सारा कहानी यहां पर इसली हो जाएगा ठीक है और जो भी छोटी यह देखे बड़ी यहां पर होगा सभी बड़ी के लिए ठीक है बड़ी सम या विसम संख्या जब निकालना होगा तो यह पर प्लज डाल देदा है और जब छोटी सम शंख्या आप से पूछा जाएगा तो क्या करना है as by N minus N minus 1 कर देना है तो देखें निकल जागा यह चोटि के लिए यह बड़ी के लिए है नहीं यह हमेशा बड़ी के लिए यूज होगी और यह हमेशा चोटी के लिए याद रखना है बड़ी के लिए हमेशा प्लस रहेगा और चोट्य के लिए ख्लिए कमिन Today रहेगा ओके तो देखिए इसमें क्या है आप कोई भी और नंबर्स लेकर आप पाउस कीजिए वीडियो को और नंबर्स लेकर आप इस लिश लिए इसको सीखिए और एक बढर प्रैक्टिस कीजिए बताईए हमें कि आपका एंसर कितना आया कोई एंसर को लेकर next questions पर चलते हैं हम लोग एक व्यक्ति अपनी आये का पांच बटे 13 भाग खर्च करता है यदि उसके पास 3600 रुपए बचे हो तो उसकी आये कितनी है तो देखो कितना अच्छती सो गुने 13 बटे 1359360 इसका एंसर होगा कितना असानी से बन गया ना अधर्वाइस आप इसको calculate करोगे कैसे होता तो इसका hot बताय जाए तो सेज जीतना रासी बचाओ उसको हर से गुना कर देना होगा और अंस एवं हर का अंतर यहां पर आपका कर देना है वहाँ पर लिख देना है देखे इसको समझाते है कि कैसे यह पर 5 कैसे आया और कितना मेरा एंसर कैसे आया इसको एक बार फिर से समझा देते हैं आप सभी को देखें आप किसी भी मान लीजिए एक आपका पैसा था इतना रुपई आपके पास है ठीक है ना एक भाग मान लेते हैं पूरे को ठीक है पूरा पैसा मेरा एक था ठीक है अब इसमें 5 बटे 13 भाग क्या हुआ खर्च हो गया 5 बटे 13 भाग खर्च हो गया तो बचा कितना बचा कितना तो 8 बटे 13 भाग बचा क्योंकि 13 भाग में हम लोगों ने इस पैसे को बांट दिया है तो 5 भाग खतम हो गया तो 8 भाग अभी भी बचा हुआ है तो बचे इसके साथ गुना करना है हर के साथ ही यानिकि 3600 जो राश्य है आपका उसको 13 से गुना कर दिया हम लोग इसके बाद इसके बाद आप इसको लॉग टर्म से भी चेक कर सकते हो दोस्तों एक्जाम में इतना आसान नहीं होता है इतना जादा टाइम आपके पास नहीं होता है कि आप उसको एक देड़ बेज में सौल करो तो इसलिए आपको बहुत ही जादा अपने mathematics calculation को बहुत ही जादा speed करने की ज़रुत है और हम आपको समझाएंगा और हम आपको सहयोग करेंगे बताएंगे कि कैसे आप इसको fulfill कर सकते हो अपने तक है ना चलिए आते next question में एक बार जल्दी से like क्लिक कर दीजिए सभी और जितने भी अभी नए है हमारे चैनल को जल्दी से subscribe जरूर कर ले क्योंकि इस तरह के आपके सामने इस तरह के बहुत ही फाइदेमंद यह सब nots वगेर आपको मिलता रहेगा यहां पर और बहुत ही जब अब इस घटाने पर परिणाम मूल संख्या के पांच बटे आठ से अठारा अधीग है तो वह संख्या कौन सी है जो कितना इसली यह बात यहां पर बता दिया गया लेकिन यहां पर क्या होती कि एक्जाम में confusion confusion भर जाता है कि आखिर पूछा क्या और इसमें हम लोग के इसके बाद question आपको बताता है 48 into 8 divided by 3 यह इसका संख्या आएगा पूरा answer आप देखिए आपको अगर समझ मनी आए question तो फिर से हम बता रहा है कोई भी एक संख्या है कोई भी एक संख्या है उसमें अगर हम लोग 24 घटा देंगे तो उसका जो परिणाम आएगा जो result आएग वह मूल संख्या मतलब उसी संख्या के पांच बटे 8 से 18 अधिक है तो उसका बोल रहा है कि वह संख्या कौन सी है आप इसको लॉंग में बनाना चाहेंगे तो लॉंग में भी आप बना सकते हो ठीक है कि जैसे एक्स में अगर हम लोग 24 माइनस कर दिये यही बोला जा रहा ह है कुश्यन में तो यह क्या हो गया उसी संख्या का पांच बटे 18 से 18 काम है यहीं आपका सॉलिशन हो गया अब इसको सॉल्व करोगे तो आपका लॉंग टर्म है इसली सॉल्व हो जाएगा ठीक है ना लॉंग ट्रिक में तो आप लोग समझा होगे यहां पर अब क्या करना है 48 48 इंटू 8 divided by 3 यहां पर 112 आपका एंसर आ गया देखो इसका ट्रिक क्या होता है किसी भी संख्या मैंसे किसी भी संख्या मैंसे एन घटाने पर ठीक है यहां पर जैसे 24 दिया है तो 24 एन के जगब मे हो गया परिणाम का मुल संख्या का एक्स बटे वाई मैंसे एम अधिक हो तो इसका ट्रिक क्या होता है एम प्लस एन यानि कि एम और एन को जोड़ देंगे यह हो गया यह हो गया एन और यह हो गया आपका एम यह दोनों को जोड़ दिया हम लोग एम प्लस एन कर दिया तो क इसके बाद क्या करना है गुना वाई जो नीचे वाला टर्म है उसके साथ इसको गुना कर देना है आप लोग यह सोच रहे हुआ कि हरे एक क्वेस्टेंस के लिए हम लोग अलग अलग ट्रिक्स क्यों पड़े हम लोग का कॉंसेप्ट क्लियर हो जाएगा तो सब चीज बन जा होगी आपका कुछनच जो भी है इसली से सॉल्व हो जाएगे घबराना नहीं है कि हरे कुसेट के लिए पर्टीकुलर्ली हम लोग एक ट्रीप्स एंडट्रिक्स क्यों सिख्ष हैना को रिलेड टर्मा सकते हैं जीसे क्वेस्ट का कुछ और ट्रिक है तो स्ट्रिक को यहां अभी भी यूटिलाइज कर सकते हैं देखिए तो अभी क्या हो गया यहाँ पर एम प्लस एन इंटु वाई डिवाइड़ बाई एक्स एंड वाई का अंतर दोनों के बिच का जो भी डिफरेंस है तो देखिए यहाँ पर हम लोग क्या कैसे कैसे अपलाई किया उसको एक बार गर देते हैं यहाँ तो क्या किया सबसे पहले एन यानिकि 24 और यानिकि 18 दोनों को जोड दिया तो 48 आ गया डहरा, इसी दर से आप बहुत ही आसानी से आप सब चीज देख सकते होुआ, आते हैं नेक्स ट्रिट पे, किसी भी संख्या में 4-5, 6 से भाग देने भर उसके क्रमागत से 2, 3, 4 प्रामत होता है, किसी भी संख्या में 4, 5 और 6 से भाग दे sowला है, पांच से भाग देने पर तीन प्राफ्त होता है और छे से भाग देने पर चार प्राफ्त होता है यदि संख्या में 120 से भाग दिया जाए तो शेश कितना होगा देखिए कितना आसान विशन है इसको सेश के लिए हम लोग क्या करते है दो प्लस तीन गुना चार चार गुना बराबर जितना भी आएगा वो आपका answer होगा तो देखे कितना easily है इसको हम लोग easily हम लोग इसको कैसे solve कर सकते हैं hot trick से वो देखते हैं हम लोग यदि किसी संख्या में D1, D2, D3 यह हम लोगोंने मान लिया D1, D2, D3 से भाग देने पर उसका करमागत से R1, R2, R3 प्राप्ट होता है है ना तो यदि संख्या में D1, D2, D3 से भाग दिया जाए तो प्राप्ट कितना सेश होगा फिर से है ना कितना सेश फिर से होगा तो इसको कैसे हम लोग निकालेंगे देखिए इसके लिए क्या है सबसे पहले R1 प्लस R2 इन्टू D1 R3 इन्टू D1 और इन्टू D2 हम लोग यहाँ पर कर देंगे तो इसली आपका ये एंसर निकल जाएगा होँ पर ठीक है ना आप इसको ट्राइ करो एक कोई नया कोईस्टिन लेके आपको समझ में जाएगा है ना चलिए एक कोई भी एक्जामपल लेके आप ट्राइ कर सकते हैं जरूरी नहीं है कि इसी क्वेस्टिन के उकर आप पाउस कीजे वीडियो को और चैप्टर को देखते हुए फिर आप आसाने से इसको कर सकते हैं यदि दो संख्या से बना एक संख्या और उस संख्या के अंको को आपस में बदल दी गई और उससे जो बना संख्या तो उसका अंतर 99 है तो उस संख्या के अंको का अंतर कितना होगा देखिए यह कुश्यन बहुत ही जादा आता है इस तरह सवाल हमेशा नंबर सिस्टम से आता है इजी यह देखने पर लेकिन कॉंप्लिकेड हो जाता है इस टाइम पर तो इस टाइम के लिए हम लोग क्या करते हैं 99 divided by 9 कर दिया हम लोग जितना अंतर आ रहा है उसको 9 से डिवाइट कर दिया जितना आएगा वह आपका एंसर हो जाएगा है ना देखिया इसका एंसर केतना कैसे इसको हम लोग ट्रिक से बनाए यदि दो अंकों से बनी एक संख्या और उसके संख्याओं को आपस में को क्या कहेंगे उन दोनों के संख्याओं के अंतर कितना होगा कैसे निकालेंगे वो चीज़ तो हम लोग जितना भी आपका अंतर होगा इसमें एडिशन दिया गया यानि कि योग दिया गया उसमें अंतर का टर्म था इसमें एडिशन तो यदि दो अंको से बनी एक संख्या और उस संख्या के अंको को आपस में बदल कर बनाई गई संख्या का योग 33 है एक्जामपल मैंने बदल दिया आप लोग उसको भी हाट ट्रिक्स क्या कहता है यदि दो अंको से बनी एक संख्या और उस संख्या के अंको को आपस में बदल कर बनाई गई नई संख्या का योग A हो एक्जामपल के लिए ठीक है तो उस संख्याओं का अंको का योग क्या होगा तो A divided by 11 है ना चलिए तो आप इसको अपलाई बढ़ाया है जितने भी बहुत ही शांदार तरीके से आपको बताया गया है आप इस सभी को अपलाई कीजिए और सभी के एक्जामपल से आप खुझ से सॉल्व कीजिए आपके पास जो भी बुक हो नंबर सिस्टम में इस तरह के जो भी सवाल हो तो उसको आप चेक कीज़ की सांडार तरीके से आपके मां पर बन जाएगा इस तरह से आप लोग क्या कर सकते हो और ये बड़ टाइम बच गया तो फिर आपो कुछ 65 जाए कि जो रहते हैं उस Почему लग लगा सकते है शुएख रूइए उसमें और बहुत ही असानी से टील हो जाएगा आपके समें हो जा खर्ड़न के नंबर सिस्टम के ही फिर दूसरे parts में यह तो पहला part है तो दूसरे parts में फिर हम लोग मिलेंगे और हम लोग और भी ज्यादा तरीके के other other जितने भी questions टाइप साते है previous year के आये वह कुछ questions थे इसमें और भी प्रिवियस येर के आई वे कुछ को हम लोग यहां पर लेकर आएंगे और कोशिश करेंगे कि आपकी जो जादा टाइम टेकन लगते थे उसको चंद सेकेंड में हम लोग कैसे बना ले हैं तो यह आपको प्रैक्टिस पर डिपेंड करता है आप प्रैक्टिस कीजिए इसके उपर में और वी क्वेसिंस आपर राइज कीजिए खुद से डोंडिये और हम लोग यहां पर और वी क्वेसिंस के तौर तरीके आपको सिखाएंगे कि कैसे बनाया जाते हैं तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में बने रही है हमारे साथ सब्सक्राइब नहीं किया ह जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लिए क्योंकि यहां पर कुछ धमाल होने वाला है और हंड्रेड डेज टार्गेट बैच की अकोर्डिंग आप लोग अबर चल रहे हैं तो आप लोग ईजीली कोई भी एक्जाम को इदम तोड़ फोड़ दोगे इदम इजीली मतलब क्रेक कर रहा होंगे तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में तब तक के लिए थैंक यू और बने रही है हमारे टार्गेट बैट के साथ और भी अधर्स जो हमारे सब्जेक्ट से उसके सेड्यूल सा आप लोग चेक कर सकते हैं नीचे प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है उ आप आप ले वरी वेस्ट